ये टेक्निक जनरली बहुत एडवांस या बहुत ही एक्सपीरियंस ट्रेडर्स यूज करते हैं। It is a risky thing and you should always consult your financial adviser, और आप अपना विजडम यूज करके ही इस, इस, इस स्ट्रेटेजी को यूज कीजिएगा। Hi friends, welcome to Dhan. आपने बहुत बार सुना होगा trading में एक कोट है, stop loss is God, as in कि अगर आपको कोई इस मार्केट में बचा सकता है वो है Stop Loss. इसीलिए एक ट्रेडर को Stop Loss हमेशा रखना चाहिए अपनी पोजीशन के अंदर। एक बड़ा क्वेश्चन यहां पर यह आता है, how to take that stop loss. वो Stop Loss रखना कहां पर है? Like for example there are certain technical setups जो आपको प्रिसाइजली बताते हैं कि ये आपका Stop Loss है और ये आपका टारगेट है। ठीक उस तरीके से अगर आप डेरिवेटिव्स के बेसिस पे trading कर रहे हैं तो भी आपको पता लगता है कि ये एक्स रुपीज आपका Stop Loss है और वाई रुपीज आपका टारगेट है। So now the question arises, ऐसा कौन सा Stop Loss लिया जाए तो वन, या तो वो ब्रीच ना हो, और सेकंड अगर वो ब्रीच होता है तो इसका मतलब मार्केट वापस मेरी डायरेक्शन के अंदर नहीं जा रही है, इसका मतलब मेरा Stop Loss लेना वहां पर बनता था। सबसे पहले एज अ ट्रेडर आप जब trading सीखते हैं, आप जब trading करना स्टार्ट करते हैं and you have learned a few, uh, technical analysis setups और अ फ्यू स्टैटिस्टिकल और derivatives, whatever kind of analysis you do, वो सारी चीजें आपने वहां पर अप्लाई कर। For example you bought a stock at 100 rupees और आपका Stop Loss था 98 रुपीज और आपका टारगेट था 110, 110 रुपीज। मार्केट 98 पे आई, आपका Stop Loss हिट हुआ और उसके बाद मार्केट वापस ऊपर चली गई। सो पहला थॉट जो एक ट्रेडर के माइंड में आता है कि जो मेरा Stop Loss है मैं वही रखूंगा, लेकिन आपका Stop Loss मार्केट हिट करती है तो 10 में से 8 ट्रेडर से आप अगर आप पूछेंगे तो उनकी यही प्रॉब्लम होगी कि मार्केट उनके Stop Loss को हिट करती है और मार्केट वापस मेरे फेवर में मूव करना स्टार्ट कर देती है। How should we be keeping this stop loss? क्या मैं हर बार अपने Stop Loss को हिट होने दूं? नहीं। तो सेकंड थॉट माइंड में ये आता है कि अगर मार्केट में अगर टेक्निकली मेरा Stop Loss 98 बनता है तो मैं 100 पे बाय करके 98 का Stop Loss लेने की जगह मैं 97.90 या 97.50 का Stop Loss लेता हूं। अब ऐसा होने पर मेरा Stop Loss बहुत बार नहीं ब्रीच होता और मार्केट मेरे फेवर में रहती है और मैं बड़ा प्रॉफिट बुक कर पाता हूं। लेकिन यहां पर प्रॉब्लम ये आती है कि अगली बार जब कभी मेरा Stop Loss हिट होता है तो इस बार क्योंकि वो 98 की जगह 97 या 97.50 यहां पर हिट हो रहा है, तो मेरे लॉसेस जब कभी भी होते हैं, ऑल्दो कम होते हैं, लेकिन जब कभी भी होते हैं तो लॉसेस बड़े होते हैं। Now this is again a problem, क्योंकि इवेंचुअली मैं वापस वहीं आके खड़ा हो गया। And there is one thing that has worked for a lot of smart traders in the world is, इसमें छोटा सा उन्होंने मॉडिफिकेशन किया। वो मॉडिफिकेशन क्या था? 98 का Stop Loss अगर आपका बनता है तो आप उसको 98 का ही मानिए, लेकिन फॉलो अ 10% रूल और preferably rather follow a 20% rule. But before I start discussing this stop loss thing with you, this stop loss taking strategy with you, let me tell you that it is a risky thing and you should always consult your financial advisor.
और आप अपना विजडम यूज करके ही इस, इस, इस स्ट्रेटजी को यूज कीजिएगा, इस Stop Loss की टेक्निक को यूज कीजिएगा, क्योंकि ये टेक्निक जनरली बहुत एडवांस या बहुत ही एक्सपीरियंस ट्रेडर्स यूज करते हैं। So what they do is, let's, let's learn it here. So what they do is, if their stop loss is 98, अगर उन्होंने 100 पे बाय किया और 98 उनका Stop Loss था और 110 उनका टारगेट था, तो 98 का Stop Loss रखिए, लेकिन फॉलो अ 10% रूल। इसका मतलब क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल आप टेक्निकली 1 आवरली चार्ट पे काम कर रहे हैं, आप जिस चार्ट को देख के आपने ट्रेड लिया था that was a 1 hour chart. 1 hour is equal to 60 minutes. 60 minutes का 10% इज 6 मिनट्स। इसका मतलब यह है कि मार्केट अगर आपके अगेंस्ट, अगर आपके Stop Loss के नीचे कम से कम 6 मिनट ट्रेड करती है, जो आपने 100 पे बाय किया, 98 का Stop Loss था, अब 98 का Stop Loss हिट होते ही मार्केट से एग्जिट करने की जरूरत नहीं है। यहां पर एक्सपीरियंस ट्रेडर्स क्या करते हैं, यहां पर स्मार्ट प्लेयर्स क्या करते हैं, वो 98 के नीचे मार्केट को 6 मिनट और फॉर अ 20% रूल जो बहुत ही कंजर्वेटिव ट्रेडर्स करते हैं, 6 मिनट की जगह 12 मिनट वो मार्केट को अपने Stop Loss लेवल के नीचे ट्रेड होने की, या फिर अगर आपने शॉर्ट कर रखा है तो मार्केट को अपने Stop Loss लेवल के ऊपर ट्रेड होने की वेट करते हैं। और अगर ये मार्केट मेरे Stop Loss लेवल से इतनी देर 10% या 20% depending upon your how aggressive और how conservative you are as a trader, और ये हर इंसान का अपना नेचर होता है। So for example you are following a 10% rule, तो आप वेट करेंगे कि मार्केट 98 के नीचे 6 मिनट सस्टेन करे। इसमें डिस्क्लेमर ये है कि ये भी हो सकता है कि इस पीरियड में मार्केट बहुत ही शार्पली मूव कर रही हो, इसलिए मैंने बोला कि ये बहुत ही एक्सपीरियंस के साथ ही या ये बहुत ही कॉशियसली ही यूज किया जाना चाहिए। तो you have to be very very active, you will be, you should be looking at the markets precisely at that point in time so that आपको कोई बड़ा लॉस ना हो जाए। लेकिन अब स्मार्ट प्लेयर्स क्या करते हैं, वो 98 के नीचे 6 मिनट मार्केट को ट्रेड करने का मौका देते हैं, और अगर इसके नीचे मार्केट 6 मिनट सस्टेन किए बिना अगर मार्केट यहां से वापस ऊपर जाना शुरू कर देती है तो यहां पर वो अपना Stop Loss नहीं लेते हैं, वो अपने लेवल के नीचे या अपने लेवल के ऊपर मार्केट को वेट करने का मौका देंगे। Let us see, let us understand this through an example. I am very sure you would have downloaded Dhan app by now. If not, do it right now. मेरे साथ साथ अपने ब्राउजर पे tv.dhan.co ओपन कर सकते हैं और यहां पर मैं आपको लेके चल रहा हूं इस इंडेक्स के चार्ट पे। नाउ फॉर एग्जाम्पल यहां पे for some reason pick up any random day, और यहां पर for example for any given reason मैंने यहां पर निफ्टी को शॉर्ट सेल किया होता। नेक्स्ट डे मार्केट यहां से ऊपर गई और मार्केट ने मेरा Stop Loss, let us से ये मेरा मार्केट का Stop Loss था, let us apply a horizontal line here, ये मेरा Stop Loss लेवल था, मार्केट यहां पे इसके ऊपर गई, as you can see market एक बार ऊपर गई, वापस नीचे आके क्लोज किया।
अगली बार मार्केट फिर ऊपर गई, फिर वापस नीचे आके मार्केट ने क्लोज किया। तीन बार मार्केट ने उस लेवल को ब्रीच करने की कोशिश करी, लेकिन मार्केट उस लेवल के ऊपर सस्टेन नहीं कर पाई। हम यहां पर अगर मान लो 15 मिनट्स का चार्ट देख रहे हैं, या फॉर एग्जांपल कल अगर मैं यहां पर आवरली चार्ट देखकर मैं यहां पर शॉर्ट सेल करके गया होता for any given reason, maybe कोई टेक्निकल इंडिकेटर ने सेल दिया था, मे बी किसी प्राइस एक्शन सेटअप ने सेल दिया होगा, for any given reason as I can see कि यहां पर मार्केट ने ऊपर सस्टेन नहीं किया, मैं जिस भी कारण की वजह से शॉर्ट सेल करके गया होऊंगा, मुझे यहां पर पैनिक में एग्जिट करने की जरूरत नहीं है। And see the market has started following in my direction, the market has started trading primarily in my direction, और मार्केट पूरा दिन मेरे फेवर में लगातार नीचे गिरती रही। सो, एक और एग्जांपल देखते हैं हम यहां पर। यहां पर फॉर एग्जांपल मैं मार्केट को for some reason short sell करके गया था और मार्केट अगेंस्ट मेरे अगेंस्ट खुली और मार्केट यहां पर शार्पली ऊपर ऊपर ओपन हुई है। अब क्योंकि वो 9:15 पे शार्पली ऊपर ओपन हुई है तो ज्यादातर लोग यहां पर स्टॉप लॉस ब्रीच होते ही अपनी पोजीशन को एग्जिट कर देंगे और यहां पे अच्छा खासा इन्होंने लॉस बुक किया, क्योंकि the market has gone up by approximately half a percent, which is approximately 100 points in Nifty currently. और यहां पर आप नोटिस कीजिए, वन मार्केट वापस नीचे, second candle higher than this, market वापस नीचे, और ये मार्केट लगातार आधे दिन से ज्यादा मार्केट नीचे ट्रेड होती रही। एंड नॉट जस्ट दिस, यहां पर मार्केट ने हमें मेरे कॉस्ट प्राइस पे एग्जैक्टली मेरे कॉस्ट प्राइस पे मुझे एग्जिट करने का फिर से मौका दिया था। और मार्केट अगर हम क्लोज होने की भी वेट करें तो भी मार्केट ने ये वाला लेवल ब्रीच नहीं किया है। और अगर हम इस पोजीशन को कैरी फॉरवर्ड करके जाते तो अगेन मार्केट ने मुझे अगले दो दिन तक मेरी कॉस्ट के आसपास मुझे निकलने का मौका दिया था। तो कहने का मतलब क्या है कि मार्केट अगर मेरा स्टॉप लॉस काटती भी है and if I was patient, the market would be giving me enough time and the prices to exit my position at a better price. So this is how the smart traders who are very patient in the market, this is how these people behave in the market. As you would very well understand, the stock market is nothing but the transfer of money from impatient to patient. और यहां पर impatience के चलते वो लोग जो stop loss hit होते ही मार्केट से एग्जिट हो जाते हैं, वहीं पर पेशेंट ट्रेडर्स को अच्छे रेट पे एग्जिट करने का मौका मिलता है। I have already mentioned that this is a risky technique. अगर आपके पास एक डिसेंट एक्सपीरियंस है मार्केट के अंदर तभी आप इसको एग्जीक्यूट कीजिएगा, क्योंकि यहां पर आप मार्केट को अपने स्टॉप लॉस के अगेंस्ट ट्रेड होने के थोड़ी देर के लिए मौका दे रहे हैं। तो you should be very very cautious at that particular point of time. अगर वहां पर कोई बड़ी न्यूज है तो इस, इस टेक्निक को अप्लाई करने की जरूरत नहीं है आपको, आप इमीडिएटली मार्केट से एग्जिट कर सकते हैं। लेकिन the smart players always give market some time to trade around their stop losses और वहां पर वो बेटर प्राइस पे एग्जिट कर पाते हैं। अगर आपको ये स्ट्रैटेजी अच्छी लगी है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। आई होप आप Dhan app डाउनलोड कर चुके हैं और आप and you are liking all our features. There are numerous features on Dhan app that can help you become a wonderful trader, a better trader than what you are today. Download our app now and share our videos and other content with all your trader friends. See you in the next video.
Investments in the securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing.